सब रुग्गांधा इलाज रिकी स्पर्ष चकितसा अगला पार्ट सत स्रीर केवले स्थूल स्रीरी साड़ा संपूरन स्रीर नहीं है स्थूल स्रीर दे चारे पासे दो सूखम स्रीर हन जो व्यक्ती नूँवे खाईता नहीं दंदे पर उना दा व्यक्ती दे जीवन्च सेतनाल गैरा सबन्द है ओहन प्रान स्रीर, मनुमे स्रीर इस रहना तिनना स्थूल स्रीर प्रान स्रीर, मनुमे स्रीर दी संतुलत हालत विच्ची व्यक्ती सेतमन्द रहन्द है जेना तिन्ना स्रीरां चो केसी इकदा भी संतोलन विगड़दा है ता व्यक्ती बिमार हो जान्द है फिर जदों तक होना दा संतोलन स्थापत नहीं हो जान्दा तद तक व्यक्ती दा सेथ मंध होना असंभव है शास्त्रांच दस्या गया है कि साड़ा स्रीर मातर एक की ही नहीं बलके एदे इलावा कई स्रीरे स्रीर दे अंदर सुन्जोए हुए हैं एक स्रीर दे अंदर दुजा स्रीर दुजे दे अंदर ती जा ते जादे ना सारे स्रीरां दियां सीमावानों सी पार कर लेने हैं तद ब्रहमंड दी स्थापना हो जान दी है। फिर बार देखन दी कोई लोड़ी नहीं होंदी। पगवान शरी कृषिन ने अर्जन नू छातीच ब्रहमंड दिखाके इसे गलनू साबत केता सी कि उना सात स्रीरां दी सीमा तो परे है। तो उना दी अंदर पूरा ब्रहमंड व्यापत है। इस सारा ब्रहमंड ते अंत फैलिया हुए है। यदा कोई थोपता नहीं। बेहसाब ब्रहमंडा नाल बढ़े हैं। इसले इदी सीमा अपार है। इसले रिशिया ने इस महा सुन संग्या नाल सनमानत कीता है। अंगेंत रहास छपे हुई हैं इस वेच। ते इना अलाग अलाग रहसांच सब तो वद रहास माई हैं मानव स्रीर। खोद क्रिशन ने गीत आज के आया है कि जिस तरह ब्रहमंड बार है। उसे तरह सुन्दरता नाल पूरी तरह नाल स्रीर विच स्थापत है। सब कुछ ठीक इस गालवाल संकेत कर दे हैं। पगवान शिरी क्रिशन वास्त्विक रूप्च जो कुछ भी बार द्रिश्टी को चरहूंद है। उही साड़े स्रीर स्थापत है। जेब रहमंड अनन्त है, तरह साड़े स्रीर दियां सम्मावावी अनन्त है। वैसे तक फुल मिलाके साथ स्रीर मनने गई है। स्रीर ठीक माध्यम है। उदे अंदर साथ सूखम स्रीर हैं ते इस स्रीर दे बार आभा मंडल दियां सत परता है। पहली है स्थूल स्रीर फिजिकल बाड़ी, पौतिक स्रीर जिनुसी के निया, बैंगनी रंग, प्रान स्रीर इथरिक बाड़ी, आरा बाड़ी, पाव स्रीर, अकास स्रीर, नीला रंग, सूखम स्रीर, एस्ट्रल बाड़ी, पीला रंग, कारण स्रीर, कोजल बाड़ी, नार चैतन सरीर, स्पिर्च्छल बॉड़ी, वड़ा सरीर, आत्मक सरीर, आतम सरीर, सिल्वर, ते सत्मा है, विराट सरीर, कॉस्मिक बॉड़ी, निर्वान सरीर, गोल्डन सुनरी, आम व्यक्ति नू इन्नी गहराईच जान दी लोड नहीं है, इस सब गला योगियां लई हन, आम तो मुक्ति पॉड़ी, तिन सरीरा नू समझना जरूरी है, चक्रा दा से दान्त, पारत दे रिशी मुनी, अपने दिब्द रिष्टी नाल मानव दे प्रान सरीर विट स्थित, सत शक्ति दे के इंदरा नियां गती विदिया नू देख्या कर दे सन, चक्रा दे चंगी तरा जानकारी प्रापत करके उना दा विस्थार नाल जिकर कर दे हुए, चक्रा दे मानव जीवन्च महत्तव नू समझाया है, नाल नाले वी जानकारी दिती गही है, कि कि में विचारां दे दबा कारण, चक्रा दी गती ते शक्ती ते बुरा परबाब पेंदे, गती ते शक्त बिमारियां दा आगमन होंदे हैं, हालांके साथ चक्र स्थोल स्रीच ना होन कारण किसे भी तरह दे चीर फाड़ द्वारा सी एनू वेखता नहीं सकते, पर एना चक्रां दी गती, शक्ती ते स्थिती दान भव जरूर कर सकते, एसलिए व्यक्ती नू थोड़ी जी साधना ते अब्यासदी जरूरत है, पारण दी रिशियने ना शक्ती दे केंदरा यानी चक्रां दी स्रीच स्थिती दे नाल नाल कारज पर नाली नू भी समझे हैं, जीदा इत्थी विरवा दिता जा रहे हैं, पहला है मूल चक्र मतलब रोग चक्र, आदमियां वेच ए अनुत्रिक खेतर वेच दे इस्त्रियां वेच अंडाशय चस्थेत होंदे, इदा रांग लाल होंदे, इचकर पाथिक जीवन शक्ती दा दार्थे, उत्तर जीवन दा केंदर होंदे, एथी कुंडलनी शक्ती दे रचनात्म का विव्यक्ती दा वासा होंदे, पातक स्रीर नू जीवत रखन दा किरिया तंतर इत्वी नेमत हुंद है। इस चक्र नाल से बंदत गरंथी, अधिवर्क गरंथियां ते यौन अंग ते इस चक्र नाल से बंदत अंग, गुर्दी, मूत्राश्य, ते मेरुदंड, दूसरा है स्वधी स्थान चकर, हारा, सेक्रड चकर, इस चकर तो न इस चक्र नाल से बंदत गरंथी, इस चक्र नाल से बंदत अंग, जनन अंग ते तंगाहन, तेसरा मनीपुर्चकर, इस तुन्नी तो थोड़ा उपरवल, निचलियां, पसलियां, देविचकार स्थित हुंद है, इधर अंग लाल हुंद है, इस श्रीर दासल के इंदर हुं इधि पावनावा, लोब क्रोधाद, शक्ति दी प्रेर्ना ते बुद्धी मतादावी के इंदर हुंद है, इस चक्र नाल सबंदत गरंथी, अगनाश्या, इस चक्र नाल सबंदत अंग, अमाश्या, यक्रत ते पिता, ते चौथा हिर्दे चकर, हाट चकरा, इस चाती दे इधा रंग हरा हुंद है, इस असल ते निश्वार्थ, अकर्षन के इंदर दे नाल-नाल, ममता, अधियात्मक, विकास, करुणा, शर्ता ते प्रेमदावी के इंदर हुंद है, इस चक्र नाल सबंदत गरंथी, थायमस, इस चक्र नाल सबंदत अंग, दिल, यक्रत फे फड ते रक्त परिवेहना, कंठ चकर, थायरण चक्र, इस चकर संपर्क, संप्रेश्ण, आतम अभिवक्ती ते रचनात मक्तादा के इंदर हुंद है, इक गर्दन दे थले स्थेत हुंद है, इधा रांग हलका नीला हुंद है, इस चकर नाल सबंदत अंदर, कंठ उपरी थायरण चकर, थायरण दिमाग दे विचकार स्थित हुंद है, इधा रांग नीला हुंद है, इस अत्तिंद्रिय दृष्टी दूर संचार ते अंतर बोद्धा के इंदर हुंद है, इछ शक्ती बहुत दिकताते चेतना अंदा स्थान है, अन एक अध्यात्मक प्रंपराम विच तीजे नितर दा खुलना दे आत्मक जगरत्ती दा संदेश है, इस चकर नालस बंदत गरंती पियूश गरंती है, इस चकर नालस बंदत आंग मेरुदंड पश्ट्व दिमाग खबी आख ना सीकाती कान्हान, सत्वा है सैस्तुरार चकर, क्राउन चकरा, इस चकर सिर् थो स्थित होंदा है, ती यदा रंग बेंगनी होंदा है, इस चकर चेत्ना दे उच्तम स्तर दा प्रति निद्धव कर दा है, जिस्नु नूँ मनुख ज्यात्ती प्रापत कर सक दी, एनु पर बोधन एकता दी चेत्ना, ती मैं हां दी चेत्ना दे रूप्ट जाने आ जान इसे कारण अध्यात्मक जागर्ती प्रापत व्यक्ति एक सर अपने अपने सिर्दे चारो पासे प्रकाश पुँज नाल दर्साया जानदे। इस खास रूप दा सुमुहित समुचित मौका मिलनते पर्योग करो। इसलिए चंगा रहेगा। चक्रां दा रांग ते आवाज दूसरा ग्रंथी नलस बनती जा स्रीरिक पदार्थां दा नियंतर और चौथा कारज खेतर पन्यवा शक्ती दे स्रोथ छेवा तत्वा नलस बन्दत इस सत्वा तत्वा ते असंतुलन नल उत्पन बिमारियां। सत्वा शैस्त्रार चक्र क्राउन च्छिवा जड़ा तत्वा नलस बन्दत इस आग्या चकर बो चकर पन्यवा जड़ा शक्ती दे स्रोथ है विशुद्ध चकर थ्रोड चकर कार्ज खेतर चत्था हेर्दे चकर हाट चकर तीसरा श्रीरिक पदार्थां दा नियंतरन स्वाधिश ठान चकर हारा जकल चकर ते चकरां दा रंग ते अवाज चकरा पहला मूलाधार चकर बेस चारूट चकर इस श्रीरिक चितर च सत्था चकरा नूँ जो शक्ती दे केंदर हा नसी वेक्या है इस सारे चकर श्रीर दे पिछले ही से जिस ते था जिना जो उपरले जो चकर मत्यू दे कोड़ हां थे बाकी दे पांज चकर रेड डी दे कोड़ से थ था इना सारे चकर दा मुअग्गे वाल लै थे इना चकरां प्रबाव सुरीर दे चारो पैसे पहनदा है इना चकरां विचो थले वाड़े ते इन चकरां नू संसारिक जा वासनात में दे जन्दाया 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 जन्दा नकार आत्मक यानी नेगेटिव पॉजिटिव शक्ति दे प्रवाले व्यक्तिनू योग, कस्रत, अभ्यास, साधना, पक्ति, सत्संग, चंगे संस्कार ते नेमांदा साहरा लेना पेंदा है नहीं ता ए शक्ति दा प्रवा नेगेटिव सवरूप छोएगा व्यक्ति ये अंदत गरंतियां उते दिखाई देंदा है तन्वा